Hello student, welcome to today's class. So आज हम डिस्कस करने वाले हैं लीस्ट कॉमन मल्टीपल, जिसको बोला जाता है LCM। तो LCM निकालने की short tricks सीखेंगे और साथ में इसके पीछे का कॉन्सेप्ट। तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। तो चलो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे सीखते हैं कि लीस्ट कॉमन मल्टीपल होता क्या है या LCM किसको बोलते हैं यहाँ पे। तो least common multiple of two number, अगर दो नंबर का LCM निकालना हो तो वो क्या होता है, it is the lowest possible number that can be divisible by both number. तो सबसे छोटा नंबर होता है जो कि दोनों नंबर से भाग होगा, उसी को यहाँ पे लीस्ट कॉमन मल्टीपल बोला गया है। तो दोनों नंबर से वो भाग होना चाहिए और सबसे छोटा होना चाहिए, तो उस नंबर को बोलते हैं LCM। अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल लेते हैं और एग्जाम्पल से इसको समझते हैं कि LCM होता क्या है। जैसे मान लो आपके पास में दो नंबर है, एक का टू, एक आपका फाइव, तो इन दोनों का LCM निकालना है। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कॉमन मल्टीपल क्या होता है, उसके बाद हम लीस्ट कॉमन मल्टीपल के बारे में जानेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले कॉमन मल्टीपल के लिए आप दो का पहाड़ा लिखना आपको, तो दो, चार, छः, आठ, दस, तो आपको यहाँ पे दो का पहाड़ा लिखना है और कुछ नहीं करना है। तो इस तरह से हमने दो का पहाड़ा लिख लिया। उसके बाद पाँच का पहाड़ा लिखना है, तो पाँच आएगा, फिर आपको दस आएगा, फिर आपका पंद्रह आएगा, बीस, पच्चीस, तीस, उसके बाद पैंतीस। तो इस तरह से पाँच का पहाड़ा। अब सबसे पहले बात करते हैं कि कॉमन मल्टीपल क्या होता है। कॉमन मल्टीपल, तो कॉमन मल्टीपल की बात करें तो यहाँ पे देखो सबसे पहला नंबर जो दोनों में है वो कौन सा है, तो दो, चार, छः, आठ, दस। अगर दस की बात करें तो दस यहाँ पे भी आ रहा है और दस आपका यहाँ पे भी आ रहा है। तो सबसे पहला जो मल्टीपल मिला कॉमन मल्टीपल, वो क्या मिला हमें, दस। अब दूसरा मल्टीपल ढूंढो यहाँ पे, दूसरा मल्टीपल बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस। दूसरा मल्टीपल कौन आया, कौन सा आया, बीस। तो बीस यहाँ पे भी है और बीस यहाँ पे भी है। तो इसके बाद और भी नंबर मिलेंगे यहाँ पे जो दोनों में कॉमन होंगे, तो ये कहलाते हैं कॉमन मल्टीपल। तो यहाँ पे दस और बीस, इसके अलावा अगर टेबल को, पहाड़े को और आगे बढ़ाओगे तो और भी मल्टीपल मिलने वाले हैं। तो ये सारे के सारे कहलाते हैं कॉमन मल्टीपल। अब इसमें से जो लीस्ट कॉमन मल्टीपल है, मतलब कि सबसे छोटा लीस्ट कॉमन मल्टीपल, सबसे छोटा मल्टीपल कौन सा है, तो यहाँ पे दस और बीस में से छोटा कौन है, दस। तो ये जो दस है यही कहलाता है LCM। इन दोनों का LCM क्या आ जाएगा, दो और पाँच का LCM क्या आ जाएगा, दस। तो लीस्ट कॉमन मल्टीपल ये होता है हमारा। तो ये था आपका कॉन्सेप्ट कि आपको पता होना चाहिए कि लीस्ट कॉमन मल्टीपल एक्चुअल में होता क्या है।
फर्स्ट क्वेश्चन है LCM of six and twelve. तो छः और बारह का LCM निकालते हैं। तो यहाँ पे अब शॉर्ट ट्रिक का यूज करेंगे। तो शॉर्ट ट्रिक क्या देखो, छः और बारह का LCM निकालना है आपको। तो सबसे बड़ा जो नंबर है, तो बारह, बड़ा नंबर कौन सा है यहाँ पे, बारह। तो बारह का पहाड़ा लिखना आपको, तो बारह एकम बारह, और पहाड़ा लिखते हुए साथ के साथ चेक करते रहो ये बारह दूसरे नंबर से भाग होता है या नहीं होता। तो ये बारह जो है ये छः से भाग हो रहा है, तो इसका मतलब इन दोनों का LCM यहाँ पे आ जाएगा आपका बारह। तो यही LCM आ गया इसका, ये आंसर हो गया। ये शॉर्ट ट्रिक है कि बड़े वाले नंबर का पहाड़ा लिखना है यहाँ पे। तो छः और बारह में से बड़ा कौन है, बारह। तो बारह का पहाड़ा बारह एकम बारह। तो जैसे जैसे आप पहाड़ा लिखते रहो वैसे वैसे चेक भी करते रहना है कि जो बारह आया है पहला वो छः से भाग हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर छः से भाग हो रहा है तो यही आपका LCM हो जाएगा, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। तो इसका आंसर हो गया आपका बारह। अब दूसरे वाला सोल्व करते हैं, LCM of six and twenty. तो छः और बीस का LCM निकालना है। तो जैसा कि मैंने बताया बड़े वाले नंबर का पहाड़ा लिखना है। तो बीस एकम बीस, अब बीस छः से भाग नहीं हो रहा, तो अब बीस एकम बीस, बीस दूनी चालीस। अब चालीस भी छः से भाग नहीं हो रहा और बीस तीय साठ। अब देखो साठ जो है ये छः से भाग हो जाएगा। तो जब साठ छः से भाग हो गया तो इसका मतलब यही आपका LCM है। तो यहाँ पे LCM क्या आ गया अब साठ, तो ये आंसर आ गया। तो छः और बीस का LCM क्या आया यहाँ पे साठ। ऐसे ही नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, पाँच, दस और पंद्रह का LCM निकालना है। तो जो बड़ा नंबर है उसका पहाड़ा लिखना है। तो बड़ा नंबर है यहाँ पे पंद्रह, तो पहाड़ा स्टार्ट कर दो, पंद्रह एकम पंद्रह। तो पंद्रह क्या पाँच से भाग हो रहा है? हो रहा है, बट क्या ये दस से भाग हो रहा है? तो दस से भाग नहीं हो रहा, तो मतलब पंद्रह LCM नहीं होने वाला, क्योंकि अब ये दोनों नंबर से भाग होना चाहिए, पाँच और दस। तो यहाँ पे तीन नंबर है, पंद्रह का पहाड़ा लिखना स्टार्ट करना है, तो जो दो नंबर बच गए वो दोनों से भाग होना चाहिए। तो पंद्रह भाग नहीं हुआ, तो पंद्रह के बाद क्या आता है, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस। तीस देखो पाँच से भाग हो रहा है और दस से भी भाग हो रहा है, तो पाँच के भी पहाड़े में आता है और दस के पहाड़े में भी आता है तीस, तो दोनों से भाग हो रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पे LCM क्या आ जाएगा आपका तीस, ये आंसर हो गया। तो इतना आसान है LCM निकालना, पहाड़ा लिखना है बड़े वाले नंबर का बस। अब नेक्स्ट वाला क्वेश्चन, तीन, नौ और बारह का LCM निकालना है। तो बड़ा नंबर कौन सा है, बारह, तो बारह का पहाड़ा लिख लो, बारह एकम बारह, तो बारह तीन से भाग हो रहा है बट नौ से भाग नहीं हो रहा। अब बारह दूनी चौबीस, चौबीस तीन से भाग हो रहा है बट नौ से भाग नहीं हो रहा, तो चौबीस भी LCM नहीं होगा। बारह दूनी चौबीस, बारह तीय छत्तीस, छत्तीस तीन से भी भाग हो रहा है और नौ से भी, अब तीन और नौ दोनों से भाग हो रहा है ये, तो छत्तीस आपका क्या हो जाएगा LCM. तो यहाँ पे आंसर क्या आ गया छत्तीस।
अब नेक्स्ट है LCM ऑफ बारह, अट्ठारह और चौबीस। तो सबसे बड़े वाले नंबर का पहाड़ा लिखना है, तो चौबीस एकम चौबीस, तो बारह से तो भाग हो रहा है बट अट्ठारह से भाग नहीं हो रहा, तो अब चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस बारह से भी भाग हो रहा है बट अट्ठारह से भाग नहीं हो रहा अब, तो ये भी इसका LCM नहीं होगा। तो देखो चौबीस दूनी अड़तालीस, चौबीस तीय बहत्तर। अब बहत्तर देखो बारह के पहाड़े में आता है, बारह छिक बहत्तर, और अट्ठारह के भी पहाड़े में आता है, अट्ठारह चौके बहत्तर, तो इसका मतलब बहत्तर आपका LCM हो जाएगा। तो यहाँ पे आंसर आ गया बहत्तर। अब नेक्स्ट देखते हैं LCM ऑफ तीन, चार, दस और पंद्रह। तो पंद्रह का पहाड़ा लिखना है बड़े वाले नंबर का, तो पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह तीन से भाग हो रहा है बट चार से भाग नहीं हो रहा और दस से भी नहीं हो रहा, तो पंद्रह दूनी तीस, तीस तीन से भाग हो रहा है बट चार से भाग नहीं हो रहा, तो पंद्रह तीय पैंतालीस, पैंतालीस आपका तीन से तो भाग हो रहा है बट चार से फिर भाग नहीं हो रहा, तो अब हम जाएंगे पंद्रह चौके साठ में। अब साठ देखो तीन से भाग हो रहा है, चार से भी हो रहा है और दस से भी हो रहा है, तो तीनों से हो रहा है, तीन चार और दस, तो इसका मतलब साठ आपका आंसर हो जाएगा। LCM क्या आ गया साठ। तो इस तरह से इस वाले ट्रिक का यूज करके आप विद इन टेन सेकेंड में LCM निकाल सकते हो, विद इन टेन सेकेंड। और ये MCQ क्वेश्चन जो आते हैं वो आप सोल्व कर सकते हो इस वाली ट्रिक से, ईजिली निकल जाएगा। अगर MCQ टाइप के क्वेश्चन हो तो आप दस सेकंड में निकाल सकते हो इस वाली ट्रिक का यूज करके। ऐसी और ट्रिक जानने के लिए चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करें।